शांत लग टू, सेक्टर 56, 300 बच का 4 बेडरूम, 4 वोश्रूम्स का एक अल्ट्रा लग्जिर्स बिल्ड अफ्लोर आज आपके लिए में बहुत बढ़ीया लोकेशन पर बहुत बढ़ीया प्राइज में आज आपके लिए गाईज यहाँ पर लेकर आया हूँ तो स्थीच साफ़ करी दो बाहुत बढ़ीया बढ़ीया ओर्वाँ बाहुत बढ़ीया भाकेशन कर दो कर दो हाई गाईज वेलकूम बेक टो में यूट्यूब चैनल डिजैर हो मेरे नाम है निशानते कलो और प्रोपर्टी दिलाऊंगो आपको इसी साल आज हम लोग हैं सेक्टर 56 में जान पर मैं आपके लिए तीन सो बेज का फोर बेट्रूम फोर वोट्शन का अल्ट्रा लुट्रा लुट्री बिल्डफ लोडे करें और प्रोपर्टी आपकी बोट साइड ओपन होने वाली है लोकेशन बहुत बड़ी है लोकेशन की अगर मैं मिलने वाला हूँ बहुत स्पेशिएज ले बहुत अशे रेट में और बहुत ही स्पेशियाज घर अगें आपको यहां पर आज मिलने वाला है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फ्लोर की मैन इंट्रेंस और इस से बहले पार की बात करूँए तो दो काइडियों क पारकिंग आज आपको यहाँ पर मिलने वाली और 7 कोटर आपको यहाँ पर मिल जाता है और availability की बात करें तो 3 फ्लोर फिलाल अभी अभी अवेल पर हैं तो चलिए start करते हैं main entrance से दिखाता हूँ आपको की काम किसी के काज आपको यहाँ पर गाईस मिलने वाला है so चलिए start करते हैं सबसे पहले फ्लोर की main entrance से और main entrance पर lift मैंने बताया आपको शेंडलियर की 5 पेसिंजर lift आपको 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 देने वाले है then अगर मैं main door की बात करो तो almost 8 feet height का यहाँ पर linear door आपको लगा कर दे रहे हैं जो कि बहुत ही अच्छा होने वाला है and then यहाँ पर याले का biometric lock जो कि आपका passcode xx fingerprint and यहाँ पर key operate आपको होने वाला तो overall बहुत बढ़ी entrance और दर्वाजा होने वाला है and साथ ही उसके हम लोग देखते है video doorbell बोद्रेज का आपको यहाँ पर video doorbell दिया जा रहा है आप यहाँ से main door local log video conferencing के तूप कर सकते हैं so overall enter करते ही हम लोग आज आते हैं आपके launch come dining area में launch come dining area का size 23 by 30 square feet का आपको यहाँ पर size मिलने वाला हो और flooring के अगर मैं बात करूँगा यहाँ पर italian marble आपको यहाँ अपर flooring में बिदाता है अगर मैं overall काम की बात करूँ इस launch area की then हम लोग main wall की बात करेंगे हाँ पर MDF के साथ उपर डेको पेंट का काम की होगा इस बहुत ही सुंदर काम आपको आज ही हाँ पर मिलने वाल है अगर बहुत स्पीशियस है काम बहुत बड़ी है आपको इहाँ पर मिलने वाल है एसी यहाँ पर हीड है अचिक है डेटन का आपको लगा कर देने वाल है तो एक बल लेओब में हाँ सब्रीप करूँगा में डोर के साथ आपका एंटर करते ही डाइनिंग कम लाँच देन राइट साइड में आपका दो बेडरूम मेरे फ्रेंट साइड में होने वाल है देन लेफ साइड में बेक साइड बैलकनी के साथ आपके दो बेडरूम और सेंटर में आपकी मोडले केचन आपको मिलने वा फ्लोरिंग अगें इतालियन मापल आपको मिलने वाली है और उसके बाद अगर मैं बात करूँ है यहाँ पर फोल सिलिंग की तो फोल सिलिंग बहुत बढ़ी है आपको यहाँ पर क्रॉम्टर की ऑटोमेटिक फैंस लगा कर दे रहे हैं प्लस राइट साइड में आप देख सक काम प्लस डेको पेंट का जो काम के विद आपको यहाँ पर गॉल्डन प्रोफाइल के साथ बहुत ही बढ़ी है काम आपको यहाँ पर आज मिलने वाल है और अगें टीवी के बहुत ही सुंदर आपको यहाँ पर मिलने वाल है तो जो काम का लेवल है बहुत ही अच्छा ले मैं फ्रंट बेड्रूम में आता हूं और साइस की बात करूंगो तो 16 वाइट 12 स्केर फिट का फर्स बेड्रूम आपको यहाँ पर मिल जाता है फ्लोरिंग इटैलियन माबल और अगर मैं फोल सिलिंग की बात करूंगा तो फोल सिलिंग ओल्मोस सड़े 10.5-50 विट के आसपर मिल जाता है फैंग आपको यहाँ पर मिल जाते प्लस जो सलिंग में लाइं लाइट से आपको वाम वाइट के साथ आपको यहां पर वाम वाइट प्रोफायल भी मिल जाती है तो अवररल बहुत अच्छा रूम साइज आप तो आपको यहां पर मिल जाती है। प्लस आपको गलास की बात करूं तो आपको सारे एलेक्रोनिक मिनर्स मिल जाते है। प्लस ओरियंट के गीजर्ज एंड अगेन अगर में बात परो शेवर एरिया आपके यहाँ पर सेपरेट हो जाता है ग्लास पाटिशन आपको यहाँ पर लगा कर देने वारे तो अवरहल आपको quality of tiles and finishing बहुत बढ़िया यहाँ पर मिलने वारी है तो चलेंगे भी यहाँ से second bedroom में तो first bedroom के बाद चलते है second bedroom और second bedroom के size के अगर आप बात करोगे तो 13 by 12 square feet का आपका यहाँ पर second bedroom होता है 13 by 12 square feet फ्लोरिंग में यहाँ पर आपको इंजीनरी को जो कि आपकी वुड़न फ्लोरिंग वह मिल जाती है प्लस वोल पेपर काम आपको यहाँ पर मिल जाता है आपको fan and fall ceiling आपको यहाँ पर भी मिल जाती है प्लस आपको ventilation के लिए यहाँ पर fourth room में shaft में UPVC window लगा कर दे रहे हैं स्टोरेज के लिए आपको सेम यहाँ पर laminated shade में और gloss में आपको यहाँ पर wardrobe मिल जाती है और अगर मैं अभी बात करूंगा यहाँ पर AC की तो AC आपको सेम ही टैची का यहाँ पर मिल जाता है आपको shower area separate है glass partitions आपको मिल जाता है यहाँ पर and again electronic mirrors plus आपको यहाँ पर vanities and यहा आपको fans and exhaust यहाँ पर आपको मिल रहेंगा इस तो second bedroom से निकलते ही चलें अभी हम लोग moderate kitchen की तरफ जो आपके center में होने वाली है third or fourth bedroom के और kitchen का किस रिक है किया है आए दिखाता हूं आपको तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पर kitchen shutters की तो यहाँ पर high glow sparkle finish के आपक आपको complete pantry यहाँ पर मिल जाती है microwave one के लिए space आपको यहाँ पर दिया गया और top marble की बात करोगे तो white color का आपको यहाँ पर top marble मिल जाती है plus alica की chimney and hoe आपको automatic यहाँ पर मिल जाती है and again आपको चिमनी के साथ दो black color के shutters glass shutters यहाँ पर मिल जाते है with rose gold color की profile के साथ तो वहरां kitchen क यहाँ पर जो लुक दी है rose gold color में आपको लुक दी है plus आपका kitchen backside balcony के साथ यहाँ पर attached है और वो भी UPVC window आपको यहाँ पर दी गई है और सबसे बड़ी चीज़ कि यह जो float है आपको both side open float है तो दोनों तरफ backside में कभी future में यहाँ पर कुछ floating नहीं होने वाली तो overall बहुत अ Fally Mava मिल रहा है और यहाँ पर wallpaper का काम आपको किये होगा मिलने वाला है plus आपको यहाँ पर hanging lights मिल जाती है fall ceiling में and falls ceiling again guys बहुत बढ़ी है और जो profile यहाँ पर भी room में जो दी गई है guys बहुत ही बढ़ी है काम आपको यहाँ पर profiles का और lights का मिलने वाला है और fans आपको और औरें अब मैं बात करूंगो आपका same washroom की, तो washroom again size meetings आपको यहाँ पर जगवा के मिल रही है, यहाँ पर भी shower area आपका separate हो जाता है, glass partitions आपको यहाँ पर मिल जाते है, electronic mirrors यहाँ पर मिल जाते है, प्लस आपको hanging lights यहाँ भी मिल जाते है, तो चलेंगे अभी हम लोग 4th bedroom में और 4th bedroom का साइज काम दिखाता हूँ भी किस लेवल का आपको आज यहां पर मिलने वाला है तो थर्ड बेड्रूम से अपोजीर सेंटर में आपकी किचेन तो आगए हम लोग अभी फोर्थ बेड्रूम में साइज की बात करोंगो तो सिमिलर साइज या थर्ड बेड्रूम के साथ 16 बा के साथ आपका फोर्द बैड्रूम अटैज है है यहां पर वौल पेडर का काम आपको किया हुं मिल रहे सेंल कı इसी अप को यहां इहां पर यहां बी lige आपको जैगवार की प्लस आपको electronic mirrors यहाँ पर मिल जाते हैं, shower area separate है, आपको यहाँ पर glass partition मिलने वाले हैं, प्लस आपको ceiling fans और hanging lights and deezers यहाँ पर मिलने वाले हैं, So overall, 4 bedroom, washroom, kitchen, living dining सब में आपको दिखा चुका हूँ, एक बार वापिस घरियान से ब्रीफ करूँगा, सुशान्त लग 2, sector 56, 300 गर्ज, 4 bedroom, 4 washrooms, bathroom fitting सारी आपको जैगवार की मिल रही हैं, fans यहाँ पर living dining में automatic मिल जाते हैं आपको, उसके अलाबा यहाँ पर hanging lights, wallpaper, प्लस आपको PU का काम बिल जाता है, overall घर में maximum आपको Italian marble मिल रहा है, kitchen bowl spaces and बढ़िया मिलने वारे हैं, और float both side open होने वाले हैं आपका, अगर मैं यहाँ से बात करूँगा, inventory की तो फिलाल 3 floor अवेलबल हैं, pricing starting from 2.25 CR only, pricing negotiation है और उसके बाद negotiation के लिए 9-0-50-4-8-6-8, निशानत अगरवाल की नमबर पर आप poll कर सकते हैं, तो guys घर कैसा लगा प्लीज आप मुझे जूर बताना, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टाटा भाई भाई धन्यवाग्त, जहन गाईस,